Mossstick की नई वीडियो आ गई है। तो दोस्तों आप लोगों के बहुत कमेंट आ रहे थे क्या ये हमें ऑनलाइन मिल सकती है। दोस्तों हाँ भाई, आपको ये ऑनलाइन मिल जाएगी, आपके घर तक आएगी, पर आपको कोरियर चार्ज जो है कि देना पड़ेगा। आपका घर कहाँ पे है, किस राज्य में है, तो वहाँ तक का आपको कोरियर चार्ज देना पड़ेगा। और दोस्तों अगर आप इसी रेट में जो हम अभी वीडियो में दिखाएंगे आपको ये रेट, अगर आप इसी रेट पे लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे आना पड़ेगा, जो कि Naina Nursery पे है। अभी मैं यहाँ का कार्ड आपको स्क्रीन पे दे देता हूँ, तो वहाँ से आप उसको कांटेक्ट कर सकते हैं और आपको एड्रेस भी मिल जाएगा। आप यहाँ पे आ अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो आपको नांगलोई नजफगढ़ रोड पे आना है। वहाँ पे आके आपको रिसाल गार्डन के तरफ जाना है। वहाँ पे अगर आप इनको कॉल करते हैं तो ये आपको बता देंगे कहाँ पे इनकी जो गोदाम है वो आप वहाँ तक आपको बता देंगे। आप वहाँ जा सकते हैं और वहाँ से अपनी मनपसंद स्टिक ले सकते हैं। तो ज़्यादा टाइम ना लेते हुए अपनी वीडियो के तरफ चलते उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, पहली बार आए तो इसको subscribe कीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो लाने वाला हूं आगे। और अभी मैं यहां पे तीन वीडियो मैंने बनाई हैं, वो तीनों वीडियो आपको हर संडे को मिलेंगी वन बाई वन करके। तो पहली वीडियो आप ये देख लीजिए, फिर हम दूसरी वीडियो अपलोड करेंगे नेक्स्ट संडे को। तो आप channel subscribe करेंगे जब भी तो आपको मिलेगी वीडियो, और बेल आइकन ऑन ज़रूर रखिए। तो चलिए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। बाकी जैसे कि आपके कमेंट आ रहे थे कि हमें Mossstick कहाँ पे सही रेटों पे मिलेगी, और आपने मेरी पिछली वीडियो में बहुत कमेंट किए थे हमें एड्रेस दीजिए, तो आज मैं उसी जगह पे हूँ। तो आप देख सकते हैं ये सब Mossstick लगी हुई है Money Plant में। और अभी आपको लेके चलता हूँ कि कहाँ ये बन रहे हैं, और वहाँ के ऑनर से भी आपको बात करा देंगे। यहाँ का नंबर, कॉन्टैक्ट नंबर और एड्रेस सब मैं दे दूँगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप चेक कर लीजिए और यहाँ आ सकते हैं। और जो रेट मैं आपको बता रहा हूँ इस वीडियो में उसी रेट पे आपको यहाँ पे मिलेगी। तो ज़्यादा टाइम ना लेते हुए चलते वीडियो अपनी स्टार्ट करते हैं। तो ये है दोस्तों देखिए Mossstick। यहाँ पे दो तरह की स्टिक आपको Money Plant की मिलेंगी, एक है Mossstick और एक है नारियल की। ये है जो Mossstick है और ये है नारियल की। तो नारियल वाली जो आप देख रहे हैं ये आठ रुपये फिट के हिसाब से मिलेगी आपको। चार फीट चाहिए, पाँच फीट चाहिए, उस हिसाब से आप प्लस कर लीजिए। और अगर आपको Mossstick चाहिए ये वाली, ये देखिए ये Mossstick है, तो ये आपको, ये देखिए ये है Mossstick है, तो ये आपको दस रुपये फिट के हिसाब से मिलेगी, क्योंकि ये घास है, एक मोस होती है उसकी बनी हुई है, तो दस रुपये फिट है। और अगर आप नारियल की लेते हैं तो आठ रुपये फिट के हिसाब से मिलेगी। देखिए कुछ इस तरह बनती है। ये अभी जो आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पे, ये Mossstick बन रही है, देख सकते हैं। ये मोस एक घास होती है जो कि उसको ये लोग गीला करते हैं। गीला करने के बाद उसको काफ़ी मशीन में डाल के बारीक किया जाता है। उसके बाद फिर इसको ऐसे करके आप जो देख रहे हैं स्क्रीन पे, उसके बाद इसको एक जाली में लगा के इसको अच्छे से बांधा जाता है।
ताकि जब आप इस पर पानी डालें तो आपकी ये Moss stick ख़राब ना हो। तो आप देख सकते हैं इस तरह इसकी सिलाई की जा रही है और ये सिलाई जो इसके तारों से की जा रही है, स्टील की आप जाली देख सकते हैं, इसी से इसको रोका गया। अभी इस पर प्लास्टिक की जाली लगेगी। तो इस तरह Moss stick तैयार होती है और आप अपने घर तक इसको मंगाएंगे तो कोरियर चार्ज आपका बढ़ जाएगा, नहीं तो मैं जो रेट इस यहाँ पे बता रहा हूँ इस वीडियो में यही रेट आपको मिलेगा, आप यहाँ आ सकते हैं। अभी मैं यहाँ के ऑनर से भी आपकी बात करा देता हूँ ताकि आप ये ना कहें कि आप हमें वीडियो में गलत जानकारी दे रहे हैं। तो लीजिए, तो चलते हैं, आपको अभी लेके चलते हैं जहाँ पे इन्होंने लगा रखी हैं, तो आपको वहीं पे लेके चलेंगे। उससे पहले देख लीजिए, बहुत अच्छे क्वालिटी में आपको यहाँ पे Moss stick मिलेगी। जहाँ आप अपनी कहीं और जगह से लेते तो बहुत महंगी है, आपको तीन सौ रुपये चार सौ रुपये की मिलती है, पर यहाँ पे आपको आठ रुपये दस रुपये फिट के हिसाब से मिल जाएगी। तो कुछ इसी तरह बनती है Moss stick. तो चलिए आपको गमले में भी दिखा देते हैं कि गमले में कैसे लगती हैं ये, ताकि आप भी अपने गमलों में Money Plant में इसको लगाएं और आपके Money Plant जो हैं कि बहुत अच्छे से चलेंगे और काफ़ी बड़े साइज़ के पत्ते भी हो जाएंगे। तो आपको चल के दिखाते हैं, ये इन्हीं की nursery है। तो यहाँ पे देखिए ये सेल करते हैं, ये ऐसे लगा के इसको, तो आपको रेट भी बता देते हैं। अगर आप गमले समेत लेना चाहते हैं तो उसका भी रेट आपको बता देंगे। तो इधर देखिए चारों तरफ ये सब Money Plant में लगे हुए हैं। तो अगर आप दो फीट लेना चाहते हैं, जो स्टिक गमले में लगी रहेगी दस इंच के गमले में दो फीट, उसका आपको सौ रुपये यहाँ पे देना पड़ेगा। तो आप Money Plant के सहित ले जा सकते हैं इसको। और अगर आपको तीन फीट चाहिए और गमले में बारह इंच के गमले में लगी हुई है, तीन फीट है स्टिक और Money Plant भी उसके साथ में लगा, तो आपको डेढ़ सौ रुपये देना पड़ेंगे। तो बहुत ही कम प्राइस है, कोई ज़्यादा रेट नहीं है इसका। तो आप चाहें तो गमले समेत ले जा सकते हैं। तो दोस्तों आपको मेरी वीडियो कैसे लगी, अगर अच्छी लगी तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिए और यहाँ का लाइव रखिए और जो बेल आइकन है उसको ऑल पे सेलेक्ट रखें। जैसे ही हम नई वीडियो अपलोड करेंगे तो आप तक तुरंत नोटिफिकेशन चला जाएगा और आपको वीडियो मिल जाएगी। तो अभी आपको लेके चलते हैं इनकी दूसरी वाली गोदाम पे। तो यहाँ पे बहुत ही अच्छे क्वालिटी में Money Plant की जो स्टिक बन रही है, तो आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे डेली इनका यही काम है होलसेल रिटेल का। तो आपको जो रेट मैं बताया हूँ आपको वही रेट मिलेगा, चाहे आप अगर आपने दुकान रख रखी हो और आप इस रेट पे लेके जाते हैं तो आप आगे इनको बहुत अच्छे रेट पे सेल कर सकते हैं। तो चलते हैं इनकी दूसरी गोदाम पे। तो ये देखिए, ये है इनकी दूसरी गोदाम।
इसमें ये क्या चीज़ है ये?
तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आप Money Plant के साथ साथ जो सिंगोनियम है इसमें भी आप स्टिक लगा सकते हैं।
अच्छा अच्छा।
तो आपके सिंगोनियम भी देखिए कितने अच्छे से चलेंगे।
सिंगोनियम इसे कहते हैं ना?
तो दोस्तों जिन जिन प्लांटों की साइड से रूट निकलती हैं तो उन सब प्लांटों में आप इनको लगा सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
ये देखिए Money Plant कितने अच्छे से ग्रो हो रहा है, तो आप देख सकते हैं।
तो चारों तरफ़ हरियाली है। अब मैं इनके कुछ प्लांट आपको दिखा देता हूँ, उनके रेट बता देता हूँ। हरिका पाम कितने रुपए प्राइस है?
इसका सौ रुपये।
सौ रुपये हरिका पाम।
ये एलोवेरा ये भी चलता हुआ।
अच्छा एलोवेरा। अच्छा।
होलसेल की मार्केट है ना हमारे पास गाड़ी गाड़ी चलती है।
हम्म हम्म हम्म। इसकी क्या प्राइस है?
इसका होलसेल में बारह रुपये। मतलब क्वालिटी लो तो बीस रुपये।
अब वैसे कोई एक पीस अगर लेने आएगा तो बीस रुपए। चलिए ठीक।
ऐसा अमरूद लग रहा है
इसका क्या है?
इसका सौ रुपये।
सौ रुपये। फ्रूटिंग पे आ रखा है ये।
सब
इतने छोटे में गमले में भी अगर लगाया गया आ जाएगा फ्रूटिंग।
हाँ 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 हो जाएगा हो जाएगा।
क्या है इसके प्राइस?
इसका है चालीस रुपये।
चालीस रुपये।
ये वैसे तो क्या आता है ग्राहक देख के आते हैं ना मोटी है माल। अभी दो तीन आए थे। गवर्नमेंट में आए थे उसमें? हाँ ग्राहक आए थे।